दोस्तो आज का वीडियो में हम बताएंगे सीलिंग फैन के कोईल को अपने हातों से रिवांटिंग कैसे करें वो भी बहुत कम खर्चे में और ज्यादा स्पीड में दोस्तो आप मार्केट से कोईल को खरीद कर लाती हो वो भी ज्यादा रेट में लेकिन उसका स्पीड कमपानी के फैन से बहुत कम हो जाते हैं और कस्टूमर खुस नहीं होते हैं पर आज जो हम डेटा बताएंगे ये ज्यादा स्पीड और खर्चे कम मेसीन से नहीं अपने हातों से कोईल को रिवांटिंग कर सकते हो तो दोस्तो आप अगर अपने हाँ अतों से कोईल को रिवांटिंग करते हो तो आपको तीन फाइदे मिनने वाला है एक तो ज्यादा आई स्पीड में होगा और ज्यादा आई स्पीड में होगा आप अगर मेरे चैनल में नहीं हो तो फ्रीज मेरे चैनल को सब्सक्राब कर लिजिए और वीडियो को लाइक किजिए तो चलिए फ्रेंड मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूं तो दोस्तों आप देख सकते हूं मैंने एक status ले चुका हूं और यह तुफान कंपणी का status है और इसको मैं आज winding करके आपको दिखाऊंगा तो सबसे पहले आपको यह जानना जोरी है कि सेलिंग फैन को कितने नंबर वायर से winding करते हैं तो सेलिंग फैन को फ्रेंट्स 36 और 35 नंबर वायर से winding करते हैं ठीक है तो 36 नंबर में कौन-कौन से करते हैं और 35 नंबर में कौन-कौन से करते हैं तो आप देख सकते हो यह तूफान कंपणी का है इसका जो इस स्टेस का जो साइज है यहां पर जो चावड़ाई है लगभग 12 mm चावड़ाई है तो फ्रेंट्स आपको इस तरह से इंसुलेशन पेपर लेना है ठीक है और इसका आप चावड़ाई देख रहे हो इसका जितना चावड़ है थोड़ा सा ज्यादा करके इस इंसुलेश चाट लिए अब हम क्या करें दोस्तों एक मैंने इसका इस्टेन बना के रखा हूँ यहां पर मैं इसको फिट कर दूँगा आपको अभी दिखा दाओ फीट तब देखिरो फ्रेंट्स मैंने इस तरह से बना के रखा हूँ एक इस्टेन और यहां पर स्कूरू के मदद से से कर दूंगा हम इंसुलेशन पेपर को लगा लेते हैं इस्टाटिंग कोईल में यह अंदर वाला इस्टाटिंग और यह बाहर वाला राणिंग कोईल ठीक है तो इस्टाटिंग कोईल जहां हम लगाएंगे वहां पर हम इस पेपर को सेट कर देते हैं इस तरह से आपको सेट कर लेना है जैसे मैं कर रहा हूँ अप को अभी करके दिखा दो हो फिर्ड्स कि इस venture से करणा है तो फ्रेंड्स अब देख सकते हो मैंद चारो तरह अब इसको लगा दिया अब देख सकते हुआ इस तरह से और यहां से आपको लपेटना है, ठीक है, और कोईल को लपेटने से पहले थोड़ा सा आपको डबल कर लेना, देखिए, इस तरह से मैं यहाँ बांद दिया हूँ, जितना आपको lead बाराना है, उतना ही डबल करना है, ज्यादा नहीं करना है, ठीक है, तो थोड़ा से आपको 10 बार आई इंच डवल कर लेना है आप किस तरह से लपेटना है और कितना टर्ण्स लपेटना है तो फ्रेंड्स यहीं पर लोग गलती करती है आपको इस्टटिंग कॉयल में 400 टर्ण लपेटना है ठीक है और देखिए मैं किस तरह से इसको लपेटना इस्टट करता हूँ इस तरह से फिर खुड़ा सा कैमरा उपर लेकर जो हाँ देखिए इस तरह से आपको मैं धीरे धीरे करके शुरू में दिखाता हूँ इस तरह से आपको लपेटना है लेकिन ध्यान रहे कि यह टाइट हो चीक है दोस्तों टाइट होना चाहिए इसको और इस तरह से आपको लपेटना है देखिए मैं खिर से देखिए इसको मैं उठाया और इसको उंगली से आपको इस तरह से खिच लिया खिर इसको मैं उठाया तो इस तरह से इस तरह से आपको गीन के लपिटना फ्रेंट चार सो ट्रण ठीक है तो हम अभी लपिटना शुरू करते हैं छे तो फ्रेंट्स अब देख सकते हो मैंने इसमें चार सो टन दे चुका हूँ अब आप इसको आगे में रिवर्णिंग कैसे करोगे तो इसको एंटीकलोग घुमाना है किस तरह से एंटीकलोग घुमाना है अभी मैं आपको दिखाता हूँ चलिए तो फ्रेंट्स मैंने इस तरह से घुमाया था ठीक है इसको मैंने इस तरह से घुमाया था लेकिन आप हमको एंटीकलोग घुमाना है आगे तो हम क्या करेंगे एसे लेंगे और आप इस तरह से घुमाएंगे देखिए अच्छा से देख सकते हो हो इसको हम इस तरह से घुम 14 15 16 17 इस तरह से आपको एंटी कलोग घुमाना है तो दोस्तों अब देख सेकते हो मेरा दो सलोट कंप्रीट हो चुका है मैंने दोनों सलोट में 400 400 टरन दे चुका हूं अब फिर से मैं इसी तरह आगे भी लपेटते जाऊंगा तो एक बार आपको कलोग घुमाना है एक बार ए उल्टा घुमाना तो इस तरह आप मैं 400 400 टन देखे उल्टा सिधा करते करते कंप्रीट कर दूंगा ठीक है तो मैं कंप्रीट करके आपको दिखाता हूं तो आप देख सकते हो मैंने जितना भी था सभी को काट डाला अब हम क्या करेंगे इसको हम लॉक करेंगे किस तरह से मैं अभी आपको दिखाता हूं तो आपको लॉक करने के लिए एक स्कूरूड रावर लेना पड़ेगा फ्रेंट्स और इसकूरूड ड्रावर के मदद से आपको एक हाथ से यहां पकड़ना है और देखिए अंदर में यहां पर गुशना है एक सेकंड आपको दिखाने को देखिए मैं इसको लॉक कर दिया देख सकतो हो यह लॉक हो चुका है आपको अभी दिखा रहा हूं देखिए अच्छा से आप देख सकतो फ्रेंज यह वाला लॉक हो चुगा है तो फिर मैं इसको लॉक करता हूं ठीक है तो इसी तरह सभी को लॉक कर दो थे डेकिए capitalize में एक लॉक कर करके आपको दिखा नहीं देखिए मैं किस तरह से लॉक करता हूं फिर से मैं यहाँ पर इसकूरड्राईवर था hotel आपको भी खुशा नाव स्बिạ pigas और इस तरह से एक उंगली से रबाना हा और एंशोरो ट्राइवर से इसे खीचना पिल्थन है फ्रींड देखे सकतों फिर इसको भी मैंने लॉक कर दिया फिरेंट करते इसी तरह आपको सभी को को लॉक कर देना है ठीक है यह भी लॉक हो चुका है अब यह वाला को लॉक करके दिखाता हूं आपको देखिए देखिए इसको लॉक कर देना है क्योंकि बॉड़ी में टाच हो जाएगा तो फिर सोट हो जाएगा फ्रेंट्स कोईल इतना मेहनत से कोईल बनाते हैं तो इसी तरह से सभी को लॉक कर देना देखिए मैंने तीन लॉक कर दिया तो इसी तरह से सभी को लॉक कर दूँगा फिर मैं आपको रानिंग कोईल को बारे में बताएंगे किस तरह से उसे रिवंडिंग कर थीक है और देख सकते हो जो स्ट्राइब के 14 सब्सक्राइब कर दिया कि सब्सक्राइब को समय उस्से 25 टंप मदेंगे तब यह अच्छा इस फिल भूमेगा तो मैंने मैं 375 ट्रांज देंगे इस रानिंग कोईल में फ्रेंट्स और तब ही ये अच्छा स्वियल में घुमने वाला है और सब्सेट इसितरा से मैं पहले रिवांडिक कर लेता हूं उसके बाद आपको कानेक्शन भी दिखाता हूं कि इस तरह से कनेक्शन करना है ओके फ्रेंट्स अब देख सकते हो मैंने रानिंग कोईल भी कम्पिलिट कर चुका हूँ और मुझे टोटल एक घंटा लगा और यह आठेश शलोट का कोईल था 14 अंदर 14 शलोट बाहर तो मुझे लगभग 2 मिनट करके लगा एक एक सलोट में और आपका भी जब एक्सप्रिय सद्सेड को ठीक है का काम सिर्ब स्ट करना कोष़ दो कशली से में अंदर वाला कोईल 25 50 1 रहा होना चाहिए ऑर आप यह बात कभी भी गलती मत करना क्योंकि कुछ दोस्त मेरा अंदर वाला कोईल ज्यादा बेते हैं कर आप कर देते हैं और बाहर वाला टंज जो है ज्यादा कर देते हैं तो आगर रानिंग कोईल को ज्यादा कर दीजेगा अंदर वाला कम कर दीजेगा तो फ्यान स्पीड में नहीं गुम है क्योंकि आप देख सकते हो इसका जो चावडाई है आप देख सकते हो रानिंग में इसका ल बढ़ा नहीं करेंगे तो इस तरह से और इसका कैसे करते हैं मैं दिखाऊंगा और आगले वीडियो में आपको बताऊंगा कि पुराना फैन को फैन जो है उसका स्पीड अगर कम हो रहा है तो उसका स्पीड कैसे बढ़ा जाए तो बहुत यह अच्छा ट्रिक्स लेकर और चैनल में नहीं हो तो प्रीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना है थैंक्यू थैंक्यू शो